हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है मनीश और आप देख रहे हैं साइन्स और फैक्ट्स क्या आपने कभी यह सोचा है कि अंडे के अंदर चुजा सांस कैसे लेता है और क्या आपको पता है कि जुपीटर इतनी तेजी से रोटेट करता है कि वहाँ एक दिन मात्र 10 घंटे की ही होती ह है मतलब वहाँ हर 10 घंटे के बाद एक न्यू सन्राइज होती है ऐसे ही इंट्रेस्टिंग और नॉलेज वाली बात जानने के लिए मेरे वीडियो को लाज तक जरूर देखें और पसंद आने पर लाइक और सब्सक्राइब भी करें तो चलिए सुरू करते हैं चॉकलेट वर सुनते ही आपके दिमाग में ये चलने लगता हुआ कि चलो कुछ मीठा हो जाए लेकिन आपको या जान के हैरानी होगी कि जब सबसे पहले बार चॉकलेट की रेशिपी बनी थी तो उसमें चीली के जगह चिली पाउडर का इस्तेमाल किया गया था 40 ही एक ऐसा नमबर है जिसमें सारे लेटर्स अलफाबेटिकल ओडर में आते हैं पहले एफ फिर ओ फिर आर फिर टी उसके बाद वाई क्या आपको पता है एक दिन में हम लोग 22500000000 कब कॉफी पी लेते हैं मतलब एक दिन में हम लोग 2.25 बिलियन कब कॉफी का कंजंप्शन करते हैं फैक्ट नमबर 4 क्या आपको पता है टंग ही एक ऐसा मसल है हमारे बोडी में जो सिर्फ एक तरफ से कनेक्टेड है फैक्ट नमबर 5 इस दुनिया में सबसे खतरनाग जानवर मस्क्यूटो यानि मच्चड है जो हर साल 10 लाक से भी जादा लोगों की जान ले लेता है और यकीन नहीं है तो गूगल कर लो फैक्ट नमबर 6 एक गाए आपको कभी काट नहीं सकती है क्योंकि उसके सिर्फ निचले जबडों में ही दात होती है ऊपर के जबडों में नहीं जी हां और शिर्फ गाए ही नहीं बल्की कोई भी हर्भी पॉरस eseg fors आनिमल आपको काट नह लेते हैं और मुह में लेने के बाद अचानक से दर्द कम क्यों जाता है क्योंकि हमारे सलाइवा में एक बहुत ही स्ट्रॉंग पेनकिलर पाये जाती है जिसका नाम ऑपियोर्फिन है जो मॉर्फिन से 6 गुना ज्यादा पावरफुल है अंटार्टिका ही एक ऐसा कॉंटिनेंट है जहां कोई भी साप नहीं पाये जाता है और साप ही नहीं बलकि वहां कोई भी रेप्टाइल्स नहीं पाये जाती है फैक्ट नमबर नाइन सुभा उटने के बाद हम लोग अंगडाई जरूर लेते हैं लेकिन क्या आपको पता है चीटियां भी सुभा उटने के बाद अंगडाई जरूर लेती है फैक्ट नमबर टैन हम लोगों की जीव में मात्र 90 पर 30 टेस्ट बड्ड ही पाये जाती है बाकी के टेस्ट बड्ड हमारे इनर चीक और ठ्रोट में पाये जाती है फैक्ट नमबर इलेवन डॉक्स अपने बॉड्री से नहीं बलकि अपने पैट्स से स्वेट करता है मतलब उनका पसीना उनके सरीर से नहीं निकलता बलकि उनके पैट्स के त्रू बाहर निकलता है Fact No.2 L क्या आपको पता है एक सार्क हमेशा तैरते ही रहती है चाहे वो सो रही हो या फिर रिष्ट कर रही हो Fact No.13 एक मगरमच खुद के सरीर को भारी बनाने के लिए पत्थर को निगल जाता है ताकि उसका सरीर भारी हो जाए और पानी में वो और नीचे तक डाइव कर सके Fact No.14 एक रिसर्च में ये पता लगाया गया है कि हम लोग सबसे ज़्यादा यूज ब्लू कलर की तूथ ब्रस का करते हैं तो सब लोग अपने अपने तूथ ब्रस का कलर जल्दी से कॉमेंट में लिग दो और कोई चीटिंग मत करना मैं भी तो देखू इस रिसर्च में कित लिकिन जैसे ही वो अणड़ा बाहर आता है तो अपने सर्राउंडिंग के हिसाब से कूल करना स्टार्ट कर देता है जिससे अणडे के अंदर का मैटेरियल सिकोडने लगता है और अणडे के अंदर एक भैक्यूम बैक क्रियेट हो जाता है जिसमें ऑक्सीजन भर जाती है जिससे की चूजा को अंडे के अंदर सांस लेने मदद मिलती है और ये मत समझना की अंडा पूरा पुरी सौलीड होता है, बलकि उसमें हजारों पोर्स पाए जाते हैं, जिससे की carbon dioxide को बाहर निकलने मदद मिलती है और अंडे के भीतर fresh air आते रहता है तो आज की दिए बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी तो like करो नई हो तो channel subscribe करो और notification bell को भी on कर लेना और अपने दोस्तों से जरूर पुछना की अंडे के अंडे के अंदर चुजा सांस कैसे लेता है और अगर उन्हें नहीं पता तो मेरी वीडियो जल्दी से forward कर दो उन्हें और आप कमेंट जरूर करना की आपको कौन सी facts बहुत अच्छी लगी तो मिलते हैं आपसे अपने next व बंदे मातर हैं